आदरणीय प्रधानमंत्री जी, आपको सादर नमस्कार। मैं धर्मेंद्र सिंह हाड़ा, भाग संख्या छियासी, कोटा दक्षिण से, कोटा बूंदी लोकसभा क्षेत्र से बूथ अध्यक्ष हूँ। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, मेरा आपसे एक प्रश्न है कि आपने आपने कल एसएमई सेक्टर को, आप ऐसे सेक्टर को बहुत ही सुविधाएँ दी हैं, तो इस सुविधाओं के बारे में आपसे पहले किसी ने नहीं सोचा और बहुत से लोगों में इसका आइडिया भी क्यों नहीं आया? मैं आपसे ये प्रश्न करना चाहता हूँ।
धर्मेंद्र जी, आपने कल की घटना का उल्लेख किया, मुझे अच्छा लगा। और हिंदुस्तान के मध्यम वर्गीय समाज के लिए और लघु लघु और मध्यम वर्गीय उद्योग के लिए बहुत महत्वपूर्ण ऐतिहासिक काम कल हुआ है। हम अपने MSME सेक्टर का सम्मान करते हैं और उस पर भरोसा भी करते हैं। हमारे MSME सेक्टर भारत की विकास गाथा की रीढ़ है। और आपने, मैं कोटा वासियों से कहूँगा, आज मैं जो बातें बता रहा हूँ उसको याद रखिए। ऐसा नहीं कि मोदी जी आए थे, मजा आ गया, बात हो गई, ऐसा नहीं। याद रखेंगे? कुछ लोग हाथ ऊपर कर रहे हैं, कुछ लोग नहीं कर रहे। करेंगे याद? हाँ, अब जान आई आप में। जहाँ तक छोटे छोटे उद्योगों की बात है तो वो सिर्फ कहने के लिए छोटे हैं, सच्चाई ये है कि उनकी ताकत बहुत बड़ी है। कृषि के बाद इस सेक्टर ने शायद सबसे ज्यादा रोजगार दिया है। इतना ही नहीं, लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाने में भी इसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। कल हमने कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं। ऐसे एमएसएमईज इस सेक्टर को आसानी से ऋण उपलब्ध कराने का विशेष महत्व है। अब उन्हें एक करोड़ रुपए तक का लोन उनसाठ मिनट में, 59 मिनट में उपलब्ध होगा। इसके अलावा 500 करोड़ से ज्यादा के टर्नओवर वाली कंपनियों को ट्रेड्स प्लेटफॉर्म पर लाया गया है ताकि कैश फ्लो में कोई परेशानी ना आए। हमने न सिर्फ एनवायरमेंटल क्लियरेंसेज की संख्या काफी कम कर दी है, बल्कि उसे लेकर सेल्फ सर्टिफिकेशन को भी स्वीकार करने की व्यवस्था बना दी है। MSME सेक्टर पर यह हमारा भरोसा दिखाता है। जब सरकार अपनी ओर से भरोसा दिखाती है तो हमने देखा है कि जन सामान्य भी उतना ही या उससे कहीं ज्यादा विश्वास दिखाता है। पिछले महीने जीएसटी कलेक्शन एक लाख करोड़ से भी ज्यादा का हुआ है। जब लोगों ने जीएसटी को लेकर सरकार के प्रति भरोसा जताया है तो हमने भी जीएसटी से पंजीकृत MSME के लोन पर लगने वाले कई तरह के ब्याज पर छूट देने का ऐलान कर दिया। ईमानदार लोगों को सम्मानित करने का यह प्रयास है। सरकारी कंपनियों के लिए ये अनिवार्य कर दिया है कि वे अपने जरूरत की 25 प्रतिशत चीजें MSME सेक्टर से खरीदें, जिसमें से अब करीब तीन प्रतिशत खरीद महिलाओं के स्वामित्व वाले MSME से ही किया जाता है। सभी कंपनियों के लिए जेम जीईएम प्लेटफॉर्म से जुड़ना अनिवार्य कर दिया है, जहां से सरकारी दफ्तर अपनी जरूरतों का सामान ऑनलाइन खरीद सकते हैं। इसका सबसे अधिक लाभ छोटे कारोबारियों को मिल रहा है, जिनके पास अब बड़े कारोबारियों के बराबर ही समान अवसर उपलब्ध है। इंस्पेक्टर राज, इंस्पेक्टर राज का खत्म करने के लिए हमारे ये सुनिश्चित किया गया है कि अब कोई भी अधिकारी किसी भी MSME को अनुचित तरीके से टारगेट न कर पाए। इसके लिए कौन सा इंस्पेक्टर किस कंपनी में जाएगा, इसका फैसला अब किसी अधिकारी द्वारा नहीं बल्कि कंप्यूटराइज्ड सिस्टम से ही होगा, वो भी रैंडम अलॉटमेंट के जरिए। इतना ही नहीं, इंस्पेक्टर निरीक्षण करने के बाद 48 घंटे के भीतर अपनी रिपोर्ट पोर्टल पर उसको रख देनी पड़ेगी। और यह है पूरी पूरी पारदर्शिता। हम यह सुनिश्चित कर रहे हैं कि अब तक जिन्हें छोटा समझा गया है, उनका भी भारत की विकास गाथा में बहुत बड़ा योगदान रहे।